बिहार के मुख्यमंत्री नितीश कुमार ने आज अपने पैत्रिक जिला नालंदा में रोड शो कर चुनावी अभियान की शुरुआत कर दिये हैं हालाकि नालंदा जिले में अंतिम चरण एक जून को मद्दान होना है वैसे में फिलाल नामांकन भी नहीं हुआ है बावजुदिस के मुख्यमंत्री ने चुनावी अभियान की शुरुआत करते हुए रोड शो करना पड़ा यह पहला मौका है जब मुख्यमंत्री नितीश कुमार को खुद नालंदा में रोड शो करना पड़ रहा है वै भी तब जब नामांकन तक नहीं हुआ है ऐसे में मुख्यमंत्री के दोरे को लेकर कई तरह के सवाल खड़े हो रहे है मुख्यमंत्री नितीश कुमार को क्या यह डर सताने लगा है कि नालंदा में भी उनका किला कमजोर हुआ है वही अस्तो थावाम विधान सभा की जद्य विधायक डॉक्टर जितेंद्र कुमार की गैर मौजुदिगी भी चर्चा का विशय बना रहा मुख्यमंत्री नितीश कुमार का निश्चय रत देवी सराय चोक पहुँचते ही एंडिये कारेकरताओं ने जोर्दार स्वागत पुष्प वर्सा कर किया जोदिश उन्हों कर दिया है तो हम लोग इनोन्रोद किया है कि दो मेट शम्या certi देगे तो एंडिये के तमाहर के कार्थ कर साथ कि यहां पर सुथ रहे आप जिस्वागत में और हम लोग स्वागत के लिए आएं पर आए हैं कि यहां से जाएंगे तो हम लोग अभिबादन करेंगे सबसे महला ले ले लेगे और रिक्वेस्ट करें कि दो मेट बोल देंगे जहां तो चुनाब एक जून को करम में और दो नवादा जाने के करम में वह नालंदा होते यह रास्ता है तो अपने वह से हकुआ धर रूप मिल लिए कड्या कार दो दा र नालंदा श्रकें कर्चते से जा रहते हम लोग स्वागत में लगेुए थे रोड सो नहीं है यह जा रहे थे नवादा अपने कार्शकरता हूं को हमने खबर किया जदियुक्य जिलाद ध्यक्ष ने खबर किया कि मन्य मुख मंत्री जी नवादा के कार्शकरता है रहा है हम लोग उनके स्वागत में रहे हैं जो नालंदा में इंडिये का जो महौल है वो महौल दिख रहा है नालंदा और बिहार में 40 सिट और देश में 400 सिट पार होना है यह लक्ष है भारतिय जनतापाटी का वो दिख रहा है झालंदा नालंदा पार है यह लक्ष कर दान ऊर्ड़ साज है